हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Ingle And Sons और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITR फाइल करते समय हमसे और एक गलती हो जाती है। वो कॉमन है, कॉमन मिस्टेक है, तकरीबन तकरीबन बहुत ज़्यादा मेरे हिसाब से थर्टी परसेंट जो ITR फाइल करते हैं तकरीबन ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तो हो ही जाता है कि ये मिस्टेक कॉमनली आ ही जाए, बाद में सॉल्व हो जाती है। लेकिन मैं आसान तरीका आपको सॉल्व करने का बता देता हूँ। बहुत ही सिंपल सा है, हमने टैक्स भरा है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिए डेस्कटॉप साइट करना ज़रूरी है। मैं मोबाइल में इसलिए जानबूझ के फाइल कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले, क्योंकि सबके पास मोबाइल होता है। और देखिए यहाँ पर मेरा जो पोर्टल है ओपन हो चुका है। मैं फाइल नाउ पर क्लिक कर लेता हूँ। मिस्टेक साधारण आ, वो होती है, आ, वो है कि जैसे हमारा टैक्स एक्सपेंसेस हमने ज़्यादा एग्जाम्प्टेड इनकम हमारा एक्चुअली में हमने जो एक्सपेंडिचर किया है वो एग्जाम्प्टेड है। कहने का मतलब क्या है कि वो एग्जाम्प्टेड है और वो इतना ज़्यादा है कि हमारा टैक्स बिल्कुल भी नहीं कटना चाहिए, लेकिन फिर भी हमारा टैक्स कट चुका है पहले ही, लेकिन हमने उसके बाद में जो हमने एक्सपेंसेस हमारे दिखाए हैं जो एग्जाम्प्टेड है और वो शो करने के बाद में भी जो अभी हम आगे जाएंगे वहाँ पर देखेंगे तो अब हमारा जो दिखा रहा है रिफंडेबल अमाउंट उतना नहीं दिखा रहा है जितना हमारा दिखना चाहिए। ठीक है, तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका टैक्स मान लो फोर्टी थाउजेंड या फिर ट्वेंटी थाउजेंड कटा है और यहाँ पर अगर आपने पहले फाइल किया है इसे, तो जैसे रोज़ की तरह मैं बताता हूँ आपको कि यहाँ पर रिज्यूम करना है, नहीं तो अगर आप स्टार्ट न्यू करेंगे तो पहले जो फिलअप किया हुआ है वो सारा आपका चला जाएगा। ठीक है, आपको दोबारा से मेहनत करनी पड़ सकती है। तो इसीलिए मैं रिज्यूम फाइलिंग पर कर लेता हूँ क्लिक। और मैं बता रहा था आपको कि अगर आपका टैक्स कटा है ट्वेंटी थाउजेंड और आपके एक्सपेंसेस भी है कि आपका टैक्स ट्वेंटी थाउजेंड को जो, जो आपका ITR जो आपने फाइल किया है वो ट्वेंटी थाउजेंड जो आपने टैक्स दिया है उसे वापस पूरा ला सकता है। इतने एक्सपेंसेस आपके हैं, इतने आपने एक्सपेंडिचर किया है और सारा के सारा आपका एग्जाम्प्टेड है, तो फिर भी आपको आधी अमाउंट या फिर पाँच हज़ार ही रिफंड दिखा रहा है। तो ये मिस्टेक हमारी हो कहाँ रही है एक्चुअली वो देखना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इस केस में मैं आपको फॉर्म नंबर सिक्सटीन दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर शो हो रहा है forty thousand five hundred sixty three rupees का टैक्स यहाँ पर कट चुका है। ओके, लेकिन यहाँ पर रिफंड दिखा रहा है कितना, टेन थाउजेंड। लेकिन मेरे जो खर्चे किए मैंने टैक्स कटने के बाद, चालीस हज़ार रुपये टैक्स कटने के बाद जो मैंने खर्चा किया है वो इतना खर्चा है कि उसमें से ज़्यादातर अमाउंट टैक्सेबल नहीं है। ठीक है, मैंने अपने सीनियर सिटीज़न फादर के लिए ट्रीटमेंट दिया और मेरे डिपेंडेंट्स के लिए मैंने ट्रीटमेंट दिया जो कि बिल्कुल भी डिसेबल है और मैं अपने मकान में नहीं रहता हूँ, मैं किसी बाहर सर्विस करता हूँ, तो जाहिर सी बात है मैं किसी दूसरे शहर में किराए के मकान में रहता हूँ, तो वो मेरा है, ठीक है। मेरा अपना मेडिकल का अपना पर्सनल जो एक्सपेंडिचर है, जो मेडिकल के लिए पाँच हज़ार रुपये मिलता है वो है। इतनी सारी अमाउंट्स मैंने डाली है और ये इतनी अमाउंट हो गई है। फिर मेरा कंट्रीब्यूशन है एटीसी में, और वो भी दो लाख से ऊपर है, लेकिन डेढ़ लाख तक छूट है, तो वहाँ पर डेढ़ लाख ही हम फाइल फिलअप कर पाए। इतना करने के बाद में भी, इतने सारे अमाउंट डालने के बाद में, और ये नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो फिर देखते हैं यहाँ पर आपने करना क्या है। एक्चुअली मैं आपको लास्ट में दिखा देता हूँ पहले कि प्रॉब्लम है क्या, ठीक है। मैंने आपको टैक्स दिखा दिया, चालीस हज़ार रुपये हमारा टैक्स कट चुका है, लेकिन ये रिफ़ंड नहीं दिखा रहा है इतना। या एक चीज़ से ये करेक्शन हो सकता है। और देखिए यहाँ पर दस हज़ार आठ सौ रुपये दिखा रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पर वापस चला जाता हूँ। वापस चले जाने के बाद आपको सीधा जाना है टैक्स पेड में, और टैक्स पेड में जाने के बाद एक बार फिर चलूँ, एक बार फिर बताऊँ आपको, मैं मैं एक बार बैक चला जाता हूँ, ठीक है। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है ये, बहुत ही सिंपल है। जब ऐसी कंडीशन आपको आती है कि आपका टैक्स कटा ज़्यादा है और आपने खर्चे भी ज़्यादा किए हैं और आपके खर्चों के हिसाब से आपका टैक्स वापस आना चाहिए, रिफ़ंड होना चाहिए पूरा के पूरा, लेकिन नहीं हो रहा है। जैसे कि मेरे इस केस में हुआ है, चालीस हज़ार रुपये कटा है, लेकिन यहाँ पर रिफ़ंड टेन थाउजेंड दिखा रहा है, तो ठीक है। तो इसी टैब में, टैक्स पेड वाली टैब में ही, ठीक है, ध्यान रखना ये तीन जो मेन टैब है इनके अंदर ये सब टैब है, और इसी सब टैब में आपको ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और ये चार नंबर में, चार नंबर में जाना है, जहाँ पर ये एरर को हम सॉल्व करेंगे। ये एरर है एक्चुअली, ठीक है, क्योंकि ये मिसमैच हुआ है। जब फॉर्म सिक्सटीन से डेटा फिच होकर ITR डिपार्टमेंट में चला जाता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में चला जाता है, तो कुछ डेटा इधर उधर हो जाता है, शायद पता नहीं क्यों होता है ऐसा, तो सिस्टम करती है सारा, तो हो जाता है। तो आप मैन्युअली फीड कर सकते हैं, ठीक है। मॉडिफाई यहाँ पर लिखा भी है, हर जगह यहाँ पर लिखा है मॉडिफाई इफ रिक्वायर्ड, तो हमें एक्चुअली में ज़रूरत है, तो हम इसी पे क्लिक करेंगे, टैक्स पेड पर क्लिक करेंगे। टैक्स पेड पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता है ये वेरीफाई टैक्स टैक्सेस डिटेल, और उसमें आपको सबसे पहले दिखता है आपका टीडीएस वाला, ठीक है। ये टीडीएस वाला दिखता है ना आपको, यहीं पर तो मिसमैच हुआ है, दस हज़ार दिखा रहा है आपका टोटल टैक्स डिडक्टेड दिखा रहा है टेन थाउजेंड, और एक्चुअली में आपका टैक्स कितना कटा है, एक्चुअली आपका मतलब कितना, मेरा, किसका, मेरा, तो मेरा टैक्स कटा है चालीस हज़ार रुपये, और यहाँ दिखा रहा है कितना, दस हज़ार रुपये। तो यही मिसमैच है, यही हमको करेक्ट करना है। तो करेक्ट करने के लिए आपको शो डिटेल पर क्लिक करेंगे, ये जो शो डिटेल है, शो डिटेल पर क्लिक करते हैं। शो डिटेल पर क्लिक करने के बाद हमें ये जो हमारा एम्प्लॉयर है, यहाँ पर आपको नीचे एम्प्लॉयर दिखा है, इनको चेक करना पड़ेगा। ये मैंने एम्प्लॉयर का चेक किया है और जैसे आप एम्प्लॉयर को चेक करेंगे, जैसे आपने एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर को चेक किया तो आपने ऑब्जर्व किया होगा यहाँ पर एडिट का बटन आ गया है, तो उस एडिट के बटन पर ही हमको क्लिक करना है। एडिट के बटन पर क्लिक करने के बाद ध्यान से देखिएगा, अगर समझ में नहीं आया तो वापस से रिपीट कर लीजिएगा, आपका भी फ़ायदा है और मेरा भी फ़ायदा है रिपीट करने में, ठीक है। नहीं तो अगर आपको एक बार मेरा फ़ायदा नहीं कराना है तो आपको एक बार देखना होगा गौर से, अगर आप नहीं देख पाए तो आपको बार बार देखना होगा, ठीक है, जिससे कि आपका काम होगा और मेरा भी फ़ायदा होगा। तो आपको मैं बता दूं कि ये जो देखिए आपका ये जो एम्प्लॉयर है, इनकी डिटेल यहाँ पर आती है। ये कभी-कभी खाली होता है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं होता है कभी-कभी, तो आपको ये फिलअप करना होगा, इन दोनों में फिलअप करना होगा। और उसके बाद आपका income chargeable under the head salaries, form 16 में देखिएगा यहाँ पर दिखा रहा है दो लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ इकतीस और फॉर्म 16 में दिखा रहा है इनकम चार्जेबल। फॉर्म 16 में जो लाइन नंबर 6 है ना, कॉलम मतलब सीरियल नंबर 6 में कंप्लीट 6, 1 2 3 4 5 6, वहाँ पर देखिएगा तो आपको दिखेगा income chargeable under under the head salaries, ठीक है। हेड मतलब इनकम के जो हेड है वो मेरे ख्याल से 5 हेड होते हैं, हाउस प्रॉपर्टी, सैलरीज और, और, और सारे इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, ये मैं और 3 तो मैंने बता दिए आपको, लेकिन 2 मैं भूल चुका हूँ। तो 5 सोर्सेज होते हैं इनकम के, तो उसी में से एक ये है सैलरीज, ठीक है। तो सैलरीज में ही हमारा आता है क्योंकि ITR 1 जो भरते हैं वो सैलरीड पर्सन ही भरते हैं। तो यहाँ पर आपको अमाउंट दिखेगा, तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है seven thirty four seven two seven, ठीक है। तो यहाँ पर ये फिलअप करना चाहिए हमको, seven thirty four seven two seven, ये मिसमैच हो रहा है, seven thirty four seven two seven ये फिलअप कर दिया है। अब फॉर्म 16 में ही, फॉर्म 16 में ही जाइएगा वापस से एक बार, फॉर्म 16 में ही जाइएगा तो आपको पेज नंबर 3 में लास्ट में आपका जो टोटल टैक्स कटा है 40563, वो वहाँ पर फिलअप कर दीजिएगा, 40563, और उसके बाद इसे सेव कर ली, सॉरी, और उसके बाद इसे सेव कर दीजिएगा। और जैसे आप सेव करेंगे तो यहाँ पर अब मेरा करेक्शन होके आ गया है और क्या कर रहा है ये दिखा रहा है कि भाई साहब आपने टैक्स दस हज़ार नहीं चालीस हज़ार पे किया है, और यहाँ पर देखिए चालीस हज़ार आ भी गया है, ठीक है। फिर कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद हमारा आ गया है वापस से, देखिए करेक्शन मैंने कर दिया है और इसी टैब में करेक्शन हो गया है, और यहाँ पर पहले 10 था अब 40 आ गया है, क्योंकि वो वहाँ पर मिसमैच हुआ था।
अब मैं प्रोसीड करके देखता हूँ, ठीक है। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर रिफंड अमाउंट दिखा रहा है फोर्टी थाउजेंड मुझे, क्योंकि एक्चुअली मेरा बनता है उतना, क्योंकि मैंने खर्चा उतना किया है। जब मेरा टैक्स कटा था, उस टैक्स कटने के बाद, फॉर्म जनरेट होने के बाद में, टैक्स जमा होने के बाद में मैंने कुछ खर्चे किए हैं, क्योंकि हमारा टैक्स तकरीबन तकरीबन मेरे ख्याल से फाइनेंशियल ईयर में ही क्लोज होता है, जून जुलाई तक फॉर्म सिक्सटीन जनरेट हो जाता है शायद, ठीक है। तो आप वो पिछले साल का होता है, ठीक है, पिछले साल का होता है। जब आपका जो फाइनेंस ईयर क्लोज हो जाता है या फॉर्म जनरेट हो जाता है, तो ऐसा तो है ही नहीं, आ, या तो फॉर्म पहले ही जनरेट होता होगा, है ना, फाइनेंशियल ईयर अभी बाकी होगा। तो इस तरह से होता क्या है कि जो बचा हुआ पीरियड होता है उसमें आपके और भी तो खर्चे हो सकते हैं, तो वो खर्चे थोड़ी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता है, आपके एम्प्लॉयर को पता है, वो आपको बताने होते हैं। अगर आप होम लोन लेते हैं तो आपको बताना होता है वहाँ पर जाके आपके डिपार्टमेंट में कि मैंने होम लोन लिया है और इतने रुपए का मैं प्रिंसिपल देता हूँ और इतने रुपए का मेरा इंटरेस्ट जाता है, ठीक है। तो वो सारा वहाँ पर ऐड होगा और वो फॉर्म सिक्सटीन में रिफ्लेक्ट हो, रिफ्लेक्ट होगा और उतना पैसा, उतनी, उतनी जो रकम है आपकी, जो टोटल अमाउंट है उसमें से माइनस हो जाएगी और आपका जो टोटल टैक्सेबल अमाउंट है वो शुद्ध होके आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ही फिर आपने खर्चा किया है तो वो आपको फिर से डिडक्शन दिखाना होगा और इस तरह से वो होता है प्रोसेस। धीरे धीरे समझ सकते हैं आप, अगर बार बार किसी और के भी वीडियो देखेंगे, कहीं और आर्टिकल पढ़ेंगे तो धीरे धीरे इस तरह से होता है वो, ठीक है। और देखिए यहाँ पर मेरा जो करेक्शन है वो हो गया है चालीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये मुझे रिफंड मिलेगा, जबकि मेरा उतना कटा है। तो ये करेक्शन होता है, ये करेक्शन आपको दूर करना आना चाहिए। बहुत सारे लोगों के साथ में ये समस्या होती है और इस समस्या को कैसे सॉल्व करना है मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। अगर आपका काम हो गया है तो मेरा भी एक काम कर लीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अपने ज़रूरतमंद मित्रों को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।